कल मुंबई में इंडिया समिट की तीसरी बैठक होनी है, इंडिया ब्लॉक की तीसरी बैठक होनी है और इसके पहले आम आदमी पार्टी के एक नेता का बयान आता है कि अरविंद केजरीवाल प्रधानमंत्री मटेरियल हैं। हमारे साथ हैं आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh. सर, बैठक के ठीक पहले प्रधानमंत्री पद के लिए एक नाम का सुझाव आ रहा है आपकी पार्टी के नेता की तरफ से कि अरविंद केजरीवाल प्रधानमंत्री पद के लिए आप चेहरा है, सही चेहरा है।
देखिए, पहले Arvind Kejriwal जी की भावना, उनकी नीयत, उनका मकसद समझना होगा। Arvind Kejriwal जी इंडिया गठबंधन में इसलिए नहीं गए हैं कि उनको प्रधानमंत्री बनना है, बल्कि इसलिए गए हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस देश का बेड़ा गर्क कर दिया, देश का लाखों करोड़ लूट के अपने दोस्तों को बांट दिया, देश का पैसा लूट लूट के विदेशी चाइना और दूसरे देशों तक पहुंचाया जा रहा है, देश के अंदर सिविल वार की स्थिति पैदा कर दिया, महंगाई आसमान पे पहुंचा दिया, बेरोजगारी आसमान पे पहुंचा दिया, किसानों को बदहाली में पहुंचा दिया। तो Arvind Kejriwal का मकसद देश को बचाना है। Arvind Kejriwal जी प्रधानमंत्री की रेस में नहीं है। इस तरह की किसी भी खबर को बढ़ा चढ़ा के और प्रस्तुत ना किया जाए। व्यक्तिगत तौर पे किसी ने कोई बयान दे दिया गया, मैं वही मैं कह रहा हूं, वो आ, अपने स्तर पे कोई बयान उन्होंने दे दिया होगा।
पार्टी के नेशनल स्पोक्स पर्सन है प्रियंका
केजरीवाल जी का मकसद है इस देश को बचाना। केजरीवाल जी इंडिया गठबंधन में गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो इस देश की हालत की है, उस हालत से देश को निकालने के लिए। आज चीन हमारी सीमाओं में घुस रहा है। आज चीन इतना दुस्साहस कर रहा है कि भारत का हिस्सा अरुणाचल प्रदेश, भारत का प्रांत अरुणाचल प्रदेश उसको अपने नक्शे में दिखा रहा है। आज ये हालत हो गई है कि वो सो जिसको आ, आ, मैं एक तस्वीर सामने आई कि सोफे पे बैठा हुआ है चीन का राष्ट्रपति और हमारा प्रधानमंत्री उनके सामने निरीह प्राणी की तरह खड़ा हुआ है। तो इसलिए आज एक बदहाली की स्थिति है, देश में महंगाई आसमान पे है, बेरोजगारी की स्थिति है, देश के अंदर सिविल वार की स्थिति है, दो दो राज्य हिंसा और दंगों में जल रहे हैं और ऐसी स्थिति में देश को बचाना हमारा मकसद है, केजरीवाल जी का मकसद है। वो किसी प्रधानमंत्री के रेस में बिल्कुल नहीं है और इस तरह की खबरों को बढ़ा चढ़ा के कतई न दिखाया जाए।
तो ऑफिशियल ये स्टेटमेंट है कि वो रेस में नहीं।
नहीं है।
ठीक है, दो जी
इंडिया गठबंधन में केजरीवाल जी का मकसद इंडिया को बचाने का है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीतियों से।
ठीक है, दो और सवाल सर। बैठक के ठीक पहले अकाली दल शामिल हो सकती है, इंडिया ब्लॉक की तरफ से उनको इनविटेशन भेजा गया, ऐसी खबरें आ रही हैं।
इसकी कोई आधिकारिक जानकारी नहीं है कि अकाली दल को कोई न्योता दिया गया है। और जहां तक अकाली दल का ताल्लुक है तो 10 साल उन्होंने पंजाब को बदहाली में पहुंचाया है, ड्रग्स की पूरे कारोबार को बढ़ावा दिया है और पंजाब की जवानी को बर्बाद करने का काम किया है। तो मुझे तो इस बात की जानकारी नहीं है कि अकाली दल को कोई निमंत्रण या न्योता दिया गया है।
उत्तर प्रदेश में बहन जी का एक बयान आ रहा है, मायावती कह रही हैं कि एनडीए हो या इंडिया गठबंधन हो, ये जातिवादी गठबंधन है, सांप्रदायिक गठबंधन है और इनके साथ अलायंस करने का कोई सवाल ही नहीं खड़ा होता।
देखिए, एक बात को हमें समझना होगा, जहां तक बहन जी का सवाल है, ऐसे कुछ दल, दल और हैं हिंदुस्तान के अंदर जो भारतीय जनता पार्टी के एक विंग है, ईडी, एक्सटॉर्शन डिपार्टमेंट, जो अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नेताओं के ऊपर दबाव बनाती है, आ, उनके ऊपर झूठे मुकदमे करती है और उनसे जो बयान भारतीय जनता पार्टी चाहती है वो बयान दिलवाती है। तो जहां तक बहन जी का सवाल है, बहन जी तो दोनों पार्टियों के साथ रह चुकी हैं, 3 बार भारतीय जनता पार्टी के साथ रह चुकी हैं जिसको वो सांप्रदायिक दल कह रही हैं, कांग्रेस पार्टी के साथ भी वो गठबंधन कर चुकी हैं और समाजवादी पार्टी के साथ भी गठबंधन कर चुकी हैं। तो अब ये बयान जो वो दे रही हैं ये उनका बयान ना माना जाए, बल्कि जो उनके ऊपर दबाव की राजनीति भारतीय जनता पार्टी कर रही है, मेरे कारण, मेरे ख्याल से उसके कारण उन्होंने ये बयान दिया है। और ऐसे कई दल है, वाईएसआर है आंध्र प्रदेश के अंदर और उधर आप देखिए उड़ीसा में बीजेडी है, ऐसे कुछ दल हैं जिनको ईडी के जरिए, जांचों के जरिए, अपनी एजेंसियों के जरिए दबाव में लेकर रखती है BJP और समय-समय पे अपने हिसाब से बयान दिलवाती है।
एक आखिरी सवाल सर, आप लोग महंगाई के मुद्दे पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को घेर रहे थे, BJP को घेर रहे थे और अब BJP दावा कर रही है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कहा है कि रक्षाबंधन पे उन्होंने अपनी बहनों को राहत दी है, दो सौ रुपए का सब्सिडी गिफ्ट के तौर पे दी।
देखिए, ऐसा है कि चुनावी चतुराई जो है इसको हर मतदाता समझता है। पिछले 3 साल में 515 रुपए प्रति सिलेंडर पे दाम बढ़ाया गया और जब चुनाव आ गया तो 200 रुपए कम कर दिया। 515 रुपए बढ़ाया गया, 200 रुपए चुनाव के लिए कम कर दिया गया। तो इस चुनावी चतुराई को हर मतदाता समझ रहा है। जब चुनाव आएगा तो भारतीय जनता पार्टी को हराने का काम सारे लोग मिलकर करेंगे, क्योंकि आज कैंसर की दवा का दाम बढ़ गया, किडनी की दवा का दाम बढ़ गया, टीबी की दवा का दाम बढ़ गया, दूध का दाम, छाछ का दाम, आटे का दाम, दाल का दाम, चावल का दाम, पेट्रोल का दाम, डीजल का दाम, महंगाई आसमान पे पहुंच गई।
तो हर तरफ महंगाई है, लोग बेरोजगारी से परेशान हैं, किसान को उसके फसल का दाम नहीं मिलता, लाठियां मिलती हैं। तो जो हालत इस समय मोदी जी ने देश की की है, मैं समझता हूं कि इस चुनावी चतुराई से काम नहीं चलेगा। और ये दो सौ रुपए चुनाव की जो नौटंकी उन्होंने की है, इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लोग उनको हराएंगे।
ठीक है, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज तक से एक्सक्लूसिव बातचीत में आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh कह रहे हैं कि पार्टी की आधिकारिक लाइन क्लियर है, Arvind Kejriwal प्रधानमंत्री बनने की रेस में नहीं है, इंडिया ब्लॉक में वो देश को बचाने के लिए गए हैं। आम आदमी पार्टी का आधिकारिक बयान है और ये बयान तब आ रहा है जब असल में बवाल शुरू हुआ। प्रियंका कक्कड़ जो आम आदमी पार्टी की प्रवक्ता हैं, उन्होंने कहा था कि Arvind Kejriwal पीएम मटीरियल हैं, वो पीएम के चेहरे के तौर पे उनको देखती हैं। वीडियो सहयोगी अमित भदवार के साथ मैं अमित भारद्वाज, दिल्ली, आज तक।